Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास नाइन का चैप्टर नंबर थर्टीन और इस चैप्टर का नाम है भारत की नदियाँ एवं झीलें, जिसमें हम राजस्थान की बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए बिना देरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, भारत की नदियों का अपवाह क्रम को उत्पत्ति एवं बहाव के आधार पर किन भागों में वर्गीकृत किया जाता है? भारत की जो नदियाँ हैं उनको अपवाह क्रम यानी प्रवाह मार्ग के आधार पर, उत्पत्ति और बहाव के आधार पर किन भागों में वर्गीकृत किया जाता है? हम सभी जानते हैं इनको तीन भागों में वर्गीकृत किया जाता है। हिमालय की नदियाँ, जिसे उत्तर भारत की नदियाँ भी कहा जाता है। दूसरा है प्रायद्वीपीय नदियाँ, जिनको दक्षिण भारत की नदियाँ भी कहा जाता है। और तीसरा है आपका आंतरिक अपवाह वाली नदियाँ, यानी हिमालयी नदियाँ, प्रायद्वीपीय नदियाँ और आंतरिक अपवाह वाली नदियाँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तर भारत की नदियों को मुख्यतः कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? उत्तर भारत की जो नदियाँ हैं उनको मुख्यतः कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? तो उत्तर भारत में तीन मुख्य नदियाँ बहती हैं आपकी, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र। तो उसी के आधार पर इसको तीन भागों में वर्गीकृत किया जाता है, सिंधु नदी क्रम, गंगा नदी क्रम और ब्रह्मपुत्र नदी क्रम। ठीक है, तो उत्तर भारत की नदियों को मुख्यतः कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? सिंधु नदी क्रम, गंगा नदी क्रम और ब्रह्मपुत्र नदी क्रम, ये तीन भागों में वर्गीकृत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिंधु नदी की मुख्य सहायक नदियों के नाम क्या हैं? सिंधु नदी जो है उसकी मुख्य सहायक नदियां कौन सी हैं? तो इसकी पांच सहायक नदियां मुख्यतः हैं, सतलज, ब्यास, चिनाब, रावी और झेलम। सतलज, ब्यास, चिनाब, रावी और झेलम, ये पांच नदियां हैं जो मुख्य नदियां हैं सिंधु नदी की सहायक नदियों के तौर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिंधु नदी का जल ग्रहण क्षेत्र कितना है? सिंधु नदी का जो जल ग्रहण क्षेत्र है वो कितना है? तो देखिए ये इसका आंसर है लगभग 11 लाख वर्ग किलोमीटर है, जिसमें से जिसमें से मात्र सवा तीन लाख यानी तीन पॉइंट पच्चीस लाख वर्ग किलोमीटर ही भारत के अंदर है। बाकी जो हिस्सा है वो पाकिस्तान के क्षेत्र में चला गया है। लगभग 11 लाख वर्ग किलोमीटर इसका जल भराव क्षेत्र है, जल ग्रहण क्षेत्र है, और इसका 3.25 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र भारत में है, बाकी हिस्सा जो है वो पाकिस्तान के अंदर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सतलज नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? सतलज जो नदी है आपकी उसका उद्गम स्थल कहाँ से है? तो सतलज नदी कैलाश पर्वत के दक्षिणी ढालों से बहती है, मानसरोवर झील के जो पास में राक्षस ताल से। कैलाश पर्वत पर दक्षिणी ढालों पर मानसरोवर झील के निकट राक्षस ताल से इसका उद्भव हुआ है सतलुज नदी का, है ना। इसको आपको याद रखना है क्योंकि किसी भी नदी के बारे में दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंस रखती हैं। एक तो आपकी उसका उद्गम कहाँ से है, उसका निर्माण कहाँ से हो रहा है, कहाँ से वो स्टार्ट हो रही है। दूसरा होता है उसके ऊपर कोई डैम वगैरह बनाया हुआ है या नहीं है, इसके ऊपर और कोई प्रोजेक्ट तो नहीं चल रहा है। तो ये दो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तीसरी जब बात करते हैं हम तो किसी भी नदी की सहायक नदी कौन सी है, कौन सी नदी किसमें गिर रही है, इस चीज़ का बहुत मैटर करता है। तो आपको ये दो तीन चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भाखड़ा नांगल बाँध किस नदी पर वह कहाँ निर्मित किया गया है? भाखड़ा नांगल जो डैम है आपका वो किस नदी पर और कहाँ निर्मित किया गया है? तो देखिए सतलज नदी पर बनाया है पंजाब में रोपड़ के पास। सतलज नदी पर पंजाब में रोपड़ के पास बनाया गया है। टेंथ क्लास में और आपको उसको डिटेल्स को देखने को मिलेगा इसमें। तो ये भाखड़ा नांगल बाँध जो है सतलज नदी पर पंजाब में रोपड़ के पास निर्मित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सतलज नदी किस नदी से मिलते हुए सिंधु नदी में गिरती है? सतलज नदी जो है वो किस नदी से मिलते हुए सिंधु नदी में गिरती है? तो हम जानते हैं ब्यास नदी जो है पहले सतलज ब्यास से मिलती है और फिर ये दोनों मिल जाकर सीधे सिंधु में गिर जाती हैं। सतलज नदी ब्यास नदी से मिलते हुए सिंधु नदी में गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, झेलम नदी के किनारे कौन सा प्रसिद्ध नगर बसा हुआ है? झेलम नदी के किनारे कौन सा प्रसिद्ध नगर बसा हुआ है? तो हम जानते हैं श्रीनगर जो है वो झेलम नदी के किनारे बसा हुआ है, जो एक पर्यटन स्थल के तौर पे भी या पर्यटन शहर के तौर पे भी जाना जाता है। झेलम नदी के किनारे कौन सा नगर है? श्रीनगर बसा हुआ है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गंगा नदी का उद्गम किस स्थान से है? गंगा नदी जो है उसका उद्गम किस स्थान से है? तो वो गंगोत्री हिमनद से है। गंगा गंगोत्री शब्द से ही है। तो गंगोत्री जो हिमनद है, हिमनद क्या होता है? हिम की नदी यानी बर्फ की नदी, है ना। हिम यानी क्या होता है? बर्फ, है ना। तो हिम नदी से गंगोत्री हिमनद है, वहाँ से गंगा नदी का उद्गम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देवप्रयाग नामक स्थान पर किन जलधाराओं के मिलन से गंगा का उद्भव होता है? देवप्रयाग नामक जो स्थान है वहाँ पर दो जलधाराएँ मिलती हैं जिससे गंगा का उद्भव माना जाता है। तो वो कौन सी हैं? तो हम जानते हैं अलकनंदा व भागीरथी जो जो जलधाराएँ हैं, अलकनंदा और भागीरथी जो जलधाराएँ हैं उनके मिलन से गंगा का उद्भव होता है और ये देवप्रयाग नामक स्थान पर मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस प्रसिद्ध शहर के निकट गंगा मैदानी भाग में प्रवेश करती है? किस प्रसिद्ध शहर के निकट गंगा मैदानी भाग में प्रवेश करती है? तो देखिए, या फिर ये कहा जा सकता है जब गंगा मैदानी भाग में प्रवेश करती है तो सबसे प्रसिद्ध जो शहर निकट बसा हुआ है वो कौन सा है? तो वो आपका हरिद्वार है, जिसको पूरे भारत में बहुत अच्छे से जाना जाता है। किसी भारत में नहीं बाहर भी इसको जाना जाता है। तो कौन सा प्रसिद्ध नगर है ये? हरिद्वार है, जो गंगा जब मैदानी भाग में प्रवेश करती है तो ये हरिद्वार उसके किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गंगा की मुख्य सहायक नदी कौन सी है? गंगा की जो सब प्रमुख जो सहायक नदी है, जो सबसे बड़ी नदी जो सहायक नदी है वो कौन सी है? तो हम जानते हैं यमुना है और इसका उद्भव कहाँ से? यमुनोत्री से है। देखो गंगा का गंगोत्री से, यमुना का यमुनोत्री से, है ना। यमुनोत्री क्या है? हिमनद। याद रखिए ये क्या है? हिमनद है, ठीक है, यानी बर्फ की नदी कही जा सकती है, है ना। तो गंगा की मुख्य सहायक नदी कौन सी है? यमुना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विंध्याचल से मुख्यतः यमुना की कौन सी सहायक नदियों का उद्भव हुआ है? देखिए यमुना में, यमुना की भी सहायक नदियां हैं, तो यमुना जो विंध्याचल से जो आती हैं जो नदियां, वो कौन कौन सी हैं जो यमुना में मिलती हैं? तो वो है आपकी चंबल, बेतवा और केन। चंबल, बेतवा, केन ये मुख्य नदियां हैं। और भी छोटी छोटी काफी नदियां होती हैं, लेकिन हम मुख्य के बारे में बात कर रहे हैं तो चंबल, बेतवा और केन ये विंध्याचल से इनका उद्भव है और ये यमुना में मिलती हैं। इनका आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यमुना किस प्रसिद्ध नगर के निकट गंगा में गिर जाती है? यमुना किस प्रसिद्ध नगर के निकट गंगा में गिर जाती है, या फिर ये कहें कि गंगा यमुना का जो संगम होता है वो किस नगर के पास होता है? तो वह है इलाहाबाद के निकट। इलाहाबाद के निकट यमुना और गंगा दोनों मिलती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गंगा यमुना के संगम स्थल को क्या कहा जाता है? गंगा यमुना का जो संगम स्थल है जहां वो इलाहाबाद के पास मिलती हैं, उस जगह को क्या कहते हैं? तो उसको कहा जाता है संगम अथवा प्रयाग। उसको क्या कहा जाता है? संगम या प्रयाग कहा जाता है उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तर दिशा से कौन सी नदियां गंगा में गिरती हैं? उत्तर दिशा से कौन सी नदियां गंगा में गिरती हैं? तो कौन सी हैं? रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी और महानंदा। ये कहाँ से आती हैं? ये उत्तर दिशा से आती हैं। उत्तर दिशा से कौन कौन सी हैं? रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी और महानंदा। ये नदियां क्या हैं? उत्तर दिशा से नदियां गंगा में गिरती हैं। गंगा की जो सहायक नदियां हैं उसके लिए एक छोटा सा ट्रिक भी है जो मैंने आपके लिए बनाया था। गंडक पहने घाघरा, गंगा राम की मौसी, दामोदर सोनले कहते हैं, महानंदा गोमती हैं कई कोसी। गंडक पहने घाघरा, गंगा राम की मौसी, दामोदर सोनले कहते हैं, महानंदा गोमती है कई कोसी। तो देखिए गंडक, घाघरा, रामगंगा, दामोदर, सोन, महानंदा, गोमती और कोसी, ये सभी क्या हैं? ये गंगा की सहायक नदियां हैं। तो इस चीज को आप लिख सकते हैं सुनकर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिण दिशा से कौन सी मुख्य नदी गंगा में गिरती है? दक्षिण दिशा से कौन सी मुख्य नदियां हैं जो गंगा में गिरती हैं? तो वो कौन सी है? सोन नदी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस प्रसिद्ध स्थान के निकट गंगा बांग्लादेश में प्रवेश करती है? किस प्रसिद्ध स्थान के निकट गंगा जो है वो बांग्लादेश में प्रवेश करती है? तो हम जानते हैं फरक्का के निकट वो बांग्लादेश में प्रवेश करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हुगली नदी किस मुख्य नदी की शाखा है? हुगली नदी किस मुख्य नदी की शाखा है? ये गंगा नदी की है। गंगा नदी जो है वो जब लास्ट हिस्से में आती है, जब वो बंगाल की खाड़ी में गिरती है, तो उससे पहले वो कई शाखाओं में बदल जाती है, कुछ टुकड़ों में बदल जाती है। तो उन्हीं में से एक जो शाखा है वो है हुगली नदी। तो गंगा नदी किस मुख्य नदी की शाखा है? गंगा नदी की है। गंगा, और इसको मैंने आपको डिस्क्राइब भी किया है कि गंगा की शाखा हुगली के रूप में पश्चिम बंगाल में उत्तर से दक्षिण दिशा में बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कहाँ से है? गंगा की जो शाखा है हुगली, उसके रूप में पश्चिम बंगाल में उत्तर से दक्षिण दिशा में बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बांग्लादेश में गंगा की शाखा से निर्मित नदी को किस नाम से जाना जाता है? बांग्लादेश में जो गंगा की शाखा से जो निर्मित नदी है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो वो पद्मा नदी है। पद्मा भी जो जैसे हुगली है वैसे ही पद्मा भी गंगा की एक शाखा है। ठीक है, तो पद्मा नदी क्या है? बांग्लादेश में गंगा की शाखा से निर्मित नदी को पद्मा नदी के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पद्मा नदी किस प्रसिद्ध नदी के साथ मिलकर डेल्टा का निर्माण करती है? पद्मा जो नदी है वो किस किस प्रसिद्ध नदी के साथ मिलकर डेल्टा का निर्माण करती है? तो हम जानते हैं ब्रह्मपुत्र नदी के साथ मिलकर ये डेल्टा का निर्माण करती है और बांग्लादेश में इसका संगम होता है। ये जो ब्रह्मपुत्र और पद्मा जो मिलती है वो कहाँ मिलती है? बांग्लादेश के अंदर मिलती है, है ना। इस बात का आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पद्मा नदी व ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा निर्मित डेल्टा किस नाम से जाना जाता है? ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब इस क्वेश्चन को घुमाकर पूछा पूछ लिया जाता है कई बार, तो यहाँ पे पद्मा नदी कौन सी है ये आपको पता होना चाहिए, ये किसकी शाखा है? गंगा। तो यहाँ पर हम इसको सामान्य तौर पे क्या बोलते हैं? गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा बोलते हैं, क्योंकि गंगा यहाँ पद्मा ब्रह्मपुत्र डेल्टा नहीं कहा जाता है, ये गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है तो इसको सुंदरवन डेल्टा के नाम से भी जाना जाता है। तो पद्मा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के मिलने से कौन सा डेल्टा बनता है? गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा बनता है या सुंदरवन डेल्टा बनता है। पद्मा नदी के स्थान पर अगर गंगा नदी भी कह दिया जाए तो उसको गलत नहीं माना जाएगा, इस बात को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो देखिए हम जानते हैं सुंदरवन डेल्टा ही विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। सुंदरवन डेल्टा क्या है? गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? ब्रह्मपुत्र जो नदी है उसका उद्गम स्थल कहाँ से है? तो ये तिब्बत में मानसरोवर झील के निकट कैलाश पर्वत से। देखिए मानसरोवर झील के निकट से मैक्सिमम जो नदियाँ हैं वो सभी मानसरोवर झील के आसपास से ही निकल रही हैं। इस बात को आपको याद रखना है। तो ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल भी कहाँ है? तिब्बत में मानसरोवर झील के निकट कैलाश पर्वत से ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ब्रह्मपुत्र नदी को उद्गम से किस नदी के नाम से जाना जाता है? ब्रह्मपुत्र जो आपकी नदी है उसको उद्गम से किस नदी के नाम से जाना जाता है? क्या बोला जाता है उसको? सांगपो नदी कहा जाता है। ब्रह्मपुत्र जहाँ से स्टार्ट होती है वहाँ से इस नदी को ब्रह्मपुत्र के नाम से ना जानकर वहाँ पर इसको सांगपो नदी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ब्रह्मपुत्र नदी की मुख्य सहायक नदियों के नाम क्या हैं? ब्रह्मपुत्र नदी जो है उसकी मुख्य सहायक नदियों के नाम क्या हैं? तो वो है आपकी भारेली, सबनसिरी, मानस जो दाईं ओर से मिलती हैं। दिबांग और लोहित हैं, ये भी दाईं ओर से मिलती हैं, लेकिन ये दिबांग और लोहित ऐसी नदियाँ हैं जो उल्टे से आके मतलब विपरीत दिशा से आकर मिलती हैं ब्रह्मपुत्र में, है ना। और कपिल, धनसिरी और बुरी दिहिंग, देखिए बुरी दिहिंग कुछ जगह बूढ़ी दिहिंग भी लिखा हुआ है इसका नाम, है ना। तो दोनों में से कोई भी अगर आ जाता है तो दोनों को ही आपको सही मानना है। कपिल, धनश्री, आप बुरी दिहिंग, ये क्या है, बाएँ से आकर मिलती हैं। दिबांग लोहित मिलती दाएँ से हैं लेकिन ये विपरीत दिशा से आकर मिलती हैं। और भारेली, सबनसिरी और मानस ये जो है दाईं ओर से मिलती हैं। ये कहाँ है? ये सभी क्या हैं? ये ब्रह्मपुत्र की मुख्य सहायक नदियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डेल्टाई भाग में गंगा ब्रह्मपुत्र किन जलधाराओं में बढ़ जाती है? डेल्टाई भाग में गंगा ब्रह्मपुत्र जो नदियाँ हैं, गंगा ब्रह्मपुत्र जो मिलती हैं वो किन जलधाराओं में बढ़ जाती है? तो हम जानते हैं मधुमती, हुगली व पद्मा। मधुमती, हुगली व पद्मा, देखिए ये तीन जलधाराओं के रूप तौर पे बढ़ जाती है और इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। तो चलिए ये टॉपिक आपका यहीं पे होता है समाप्त। इसी चैप्टर में अगले टॉपिक के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।